हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आरओ के लिए स्पेशल आपकी हिंदी की क्लास यहाँ पर इस समय स्टार्ट की गई है और यहाँ पर इसके पहले भी हमने कई प्रैक्टिस सेट आपके सॉल्व भी करवाया है, है ना। तो चलिए देखते हैं कितनी तैयारी आप सभी लोगों की है। आवाज़ वगैरह मिल पा रही है आप सभी को? मिल पा रही है? चलिए जय हिंद सभी को, जय Hind, good evening, good evening, जय हिंद, जय हिंद सभी को, गुड इवनिंग, राम राम। चलिए स्टार्ट किया जाए, जय भीम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है कि सही वर्तनी वाला शुद्ध शब्द आपका कौन सा है। यहाँ पर बताना है वन का ऑप्शन यहाँ पर राइट क्या हो सकता है। आप कह रहे हैं सत सत नमन, है ना, सत सत नमन। तो ये जो आपका है क्या सही है क्या, सत सत नमन। तो भैया ये सत सत में जो आधा आधा जो लिखा है ना ये नहीं होता है, पूरा होता है, सत सत होता है। यहाँ पर रीत्या अनुसार जो आपका दिया है रीत्या अनुसार, ठीक है, रीत्या अनुसार होता है, बड़ा नहीं होता है। संभावना दिया है और आपका कीर्तिवान दिया गया है, इन दो में कोई एक ऑप्शन सही हो सकता है। यहाँ पर देखिएगा कीर्तिवान, और कीर्तिवान में अगर देखा जाए तो कीर्ति, कीर्तिवान, है ना, यहाँ पर देखा जाए कीर्तिमान होता है, क्या होता है, कीर्तिमान होता है, तो ये भी गलत हो गया। ऑप्शन राइट हो जाएगा आपका यहाँ पर आपका कौन सा, सी नंबर, याद रखिएगा सी नंबर आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर संभावना जिसको ऑप्शन आया बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि कौन से शब्द की वर्तनी मानक आपका है। यहाँ पर देखा जाए टू का ऑप्शन, यहाँ पर संबंध आपसे कह रहा है, और वर्तनी मानक में देखा जाए तो आपका संबंध सबसे बेस्ट कौन सा बनेगा, संबंध ये वाला आपका बेस्ट इसमें आंसर है राइट हो जाएगा। याद रखिए मानक आपकी वर्तनी यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगला आपसे यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा शब्द आपका अशुद्ध दिया गया है। यहाँ पर कह रहा है कौन सा शब्द आपका अशुद्ध दिया गया है थ्री नंबर में, और थ्री की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आपसे कह रहा है कौन सा सौख्य दिया गया है, क्या दिया है, सौख्य दिया गया है। यहाँ पर आकाश दिया है, निरपराध दिया गया है और माधुर्यता दिया गया है। मधुरता शब्द में थोड़ा सा फोकस करिएगा क्योंकि मधुरता नहीं होता, मधुरता होता है। क्या होता है, मधुरता होता है। तो ये कारण आपका ये क्या हो गया, आपका गलत हो गया, मधुरता होता है, ठीक है ना, मधुरता, ठीक है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर डी नंबर है, ये गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है। यहाँ पर शुद्ध वर्तनी कौन सी है, अब आप देखेंगे वैदेही, आपका तो मालूम है कि वैदेही इस प्रकार से लिखते हैं, ऑप्शन सी वाला आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा, वैदेही। अगला आपसे क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य आपका शुद्ध दिया गया है। क्वेश्चन नंबर आपका फाइव दिया है, कौन सा वाक्य आपका शुद्ध दिया गया है, यहाँ पर जवाब देना है।
देखिए यहाँ पर अगर फाइव की अगर बात कर लेते हैं तो कह रहा है आज का अवकाश देने का अनुग्रह करें, आज का अवकाश देने की कृपा करें, है ना। यहाँ पर आज का अवकाश, यहाँ पर देखा जाए फाइव में ऑप्शन सी वाला देखिए, आज का अवकाश देने की कृपा करें, ये आपका आंसर है राइट हो जाएगा, याद रखिए सी नंबर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि मिश्र वाक्य को पहचानना है। यहाँ पर सिक्स नंबर में मिश्र वाक्य है कौन सा, हमने कहा था इसलिए होता है या कॉमा लगा होता है, है ना। यहाँ पर देखो आपका दिया भी गया है कौन सा, ऑप्शन सी वाला। यहाँ पर दिया गया है उसने जो परीक्षा दी वह दसवीं की थी। यहाँ पर देखिए ये आपका जो कॉमन है आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा मिश्र वाक्य, उसने जो परीक्षा दी, तो यहाँ पर देखो यह कॉमा लगा है तो उसने जो परीक्षा दी वह दसवीं की, तो यहाँ पर आंसर आपका सी नंबर है, यहाँ पर राइट हो जाएगा, सिक्स का ऑप्शन सी नंबर है बन जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि इनमें से कौन सा शब्द सांप का पर्यायवाची है। क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन देना है, सांप का पर्यायवाची शब्द इनमें से है कौन सा। देखो यहाँ पर अहि दिया गया है, ये तो बिल्कुल सही है, आभोग भी होता है, गोकर्ण भी होता है, मतलब ऑप्शन जो आपका आएगा डी नंबर है, इनमें से राइट हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका कमल का पर्यायवाची है। देखिए कमल के पर्यायवाची में कौन सा हो सकता है, गुलाब तो होगा नहीं, लेकिन अगर हम बात करें रजनीगंधा, ये भी नहीं है, रजनीगंधा यहाँ पर दे दिया है, याद रखिए यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा अंबुज। ये जो आपका अंबुज दिया है, अंबुज शब्द ये कमल का पर्यायवाची होता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। और अगला क्वेश्चन दिया गया है पावक किसका पर्यायवाची है, पावक किसका पर्यायवाची है, क्वेश्चन नंबर नाइन को ऑप्शन लॉक करना है। पावक जो होता है किसका होता है, तो आपके अग्नि का होता है, याद रखिए पावक का है ना क्या होता है, अग्नि होता है, याद रखिएगा। यहाँ पर और भी होते हैं अनल, आग, कृष्ण है ना, कृषाण, हुतासन, ये आपके होते हैं। अगला है हवा के लिए पर्यायवाची कौन सा है, तो आप कहेंगे सर हवा के पर्यायवाची की अगर बात कर लेते हैं दस नंबर में, तो ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, हवा का होता है अनिल होता है, क्या होता है अनिल, है ना, अनिल होता है, वायु होता है, समीर होता है, पवन होता है। अगला दिया गया है दिए गए विकल्पों में से सुधा का समानार्थी कौन सा है, सुधा का समानार्थी देखा जाए क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया गया और ग्यारह की अगर बात कर लेते हैं तो सुधा मतलब होता है क्या, अमृत होता है, जो कि ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर सी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। सुधा का समानार्थी अमृत होता है, है ना, और नीर जो होता है वो आपके जल का होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है स्थिर शब्द का पर्यायवाची कौन सा होता है। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर बारह दिया गया है, कह रहा है स्थिर शब्द का यहाँ पर पर्यायवाची क्या हो जाएगा, स्थिर शब्द का पर्यायवाची बारह नंबर में। आप कहेंगे स्थिर मतलब होता है क्या, जो अडिग हो, है ना। यहाँ पर देखिए ऑप्शन जो आपका बनेगा वो सी नंबर हो जाएगा, अडिग होता है, क्वेश्चन नंबर आपको सी हो जाएगा। जैसे अडिग होते तो बोलते हैं ना कि निश्चल, है ना, स्थावर जिसे बोल देते हैं या निश्चल भी कह देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है समुद्र का पर्यायवाची क्या है।
देखिए समुद्र का पर्यायवाची क्या होता है? अर्णव दिया है, विशंभर दिया है, उदक दिया है और तुर्ग दिया गया है, तुंग। यहाँ पर जो आपका आंसर बनेगा ए नंबर अर्णव हो जाएगा, अर्णव है ना, अर्णव हो जाएगा। पारावार भी होता है, है ना, रत्नाकर भी होता है, सिंधु भी होता है। यहाँ पर जो ऑप्शन आएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया वाज शब्द का पर्यायवाची क्या है? चलिए क्वेश्चन नंबर आपका दिया गया है चौदह और चौदह की अगर बात कर लेते हैं, कह रहा है वाज शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा चौदह नंबर में। वाज शब्द का आशय क्या होता है? यहाँ पर याद रखिए अश्व, है ना, यहाँ पर जो ऑप्शन बनेगा वो आपका हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा अश्व, बी नंबर, ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है ना, क्लियर है। वाज के और भी होते हैं जैसे घोड़ा है, घोटक है, है है, वाज है, तुरंग है, ठीक है। और यहाँ पर अगला दिया गया है, कह रहा है मार्ग का पर्यायवाची क्या है? मार्ग शब्द का पर्यायवाची बोला गया क्वेश्चन नंबर पंद्रह में। मार्ग शब्द का पर्यायवाची होता है अनंग। क्या होता है? अनंग। कहाँ पर है? ऑप्शन डी दिया गया है अनंग, इसका जो आंसर है यहाँ पर राइट हो जाएगा, अनंग हो जाएगा, ठीक है। अनंग का आशय होता है कामदेव से, ठीक है। और कामदेव की पर्यायवाची में यहाँ पर रतिपति भी होता है, है ना, मकरध्वज होता है, मनोज भी होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है इनमें मदिरा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? देखो यहाँ पर नहीं शब्द आपसे दिया गया है, इनमें से मदिरा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो देखिए सुरा है, मधु है, अमी और मधु। इनमें से देखा जाए सोलह का ऑप्शन क्या बनेगा? तो मधु का आ, मदिरा का पर्यायवाची अमी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि भाई अमी जो होता है वो अमृत का होता है, है ना, ये होता है अमृत का होता है। और मदिरा के पर्यायवाची यहाँ पर देखो सुरा भी है, मद है, शराब होता है, सोमरस भी होता है। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा निम्नलिखित में से कौन शब्द आपका विशेष है? क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह दिया गया है, पूछा गया विशेष आपका कौन सा है। अब यहाँ पर देखो दिया गया पौष्टिक दिया है, पाठकीय दिया है, भावुक दिया और विषाद दिया है। यहाँ पर देखा जाए विकल्पों में से जो विशेष शब्द है, है ना, विशेष शब्द आपका है ये है आपका विषाद। क्या है? विषाद। और इसका विशेषण होता क्या है? इसका विशेषण होता है विषण। क्या होता है? विषण, ठीक है ना। यहाँ पर ऐसे इसका जो विशेषण बनेगा वो आपका कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बन सकता है, विषण आपका ऐसे आपका बन जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ये आपका अड़ा हो जाएगा, विषण ऐसे हो जाएगा। अगला दिया गया है विशेष शब्द आपको बताना है क्वेश्चन नंबर अठारह में। कह रहा है रामलला, बुद्धिमती स्त्री, रामापति और सीताराम। देखिए यहाँ पर आपसे कह रहा है विशेष, सीता और राम दोनों ही क्या है, विशेष यहाँ पर है, तो ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है राइट हो जाएगा, डी नंबर बन जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है। और यहाँ पर जैसे विशेषण जिसकी विशेषता उसे विशेष कहते हैं, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वह श्रेष्ठ उपासक है में विशेष कौन सा है। ऐसा क्वेश्चन आपको इसके पहले भी क्लास में मिल चुका है।
देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर वह श्रेष्ठ उपासक विशेष है और विशेष है तो ऑप्शन कहेंगे आप सी नंबर उपासक। इसका जो ऑप्शन है सी नंबर उपासक, इसका आंसर है राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। और श्रेष्ठ जो दिया गया है वो है आपका विशेषण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से विशेष पद आपका कौन सा है? यहाँ पर दिया है विशेष पद कौन सा है, यहाँ पर देखिए विशेष पद बीस को ऑप्शन क्या बनेगा। बीस की अगर बात कर लेते हैं तो ऑप्शन में से राइट क्या हो सकता है जो आप देना है। यहाँ पर हो जाएगा उमा। उमा जो आपका है वो क्या है, विशेष है। उमा जो आपका है ये विशेष हो जाएगा। कालिमा, मधुरिमा, महिमा, ये क्या हो जाएंगे आपके विशेषण हो जाएंगे, है ना। तो इसका जो ऑप्शन आएगा वो आपका ए जिसका आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पर दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भाषण के लिए उपयुक्त विशेषण होता है। दोस्तों दिया गया है भाषण के लिए विशेषण क्या हो सकता है, यहाँ पर इक्कीस नंबर में देखिए भाषण मतलब जो देता है उसे बोलते हैं ओजस्वी कहते हैं। क्या बोलेंगे यहाँ पर इक्कीस नंबर में भाषण शब्द के लिए उपयुक्त विशेषण होता है ओजस्वी, ठीक है, ओजस्वी कहा जाएगा। यहाँ पर ओजस्वी भाषण जैसे शब्द बोलते हैं ना, ओजस्वी भाषण। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है। क्वेश्चन नंबर बाईस देना है। गुणवाचक विशेषण गुण जो किसी व्यक्ति की वस्तु, गुण, रंग, दोष, आना, आकार के बारे में बताता है। कह रहा है गरीब, सूखा, पीला सा, इसका मतलब ये सभी क्या है, गुण ही हैं। तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर है राइट हो जाएगा, डी नंबर आपका बन जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि सच्चे लोग कभी हारते नहीं हैं, इस वाक्य में सच्चे किस प्रकार का विशेषण है। तेईस नंबर का जवाब देना है। अब यहाँ पर देखो दिया गया है सच्चे, है ना, तो इसका मतलब ये भी क्या है, व्यक्ति का गुण है कि वो सच्चे हैं, मेहनती हैं, है ना, और कभी भी मेहनत से डरते नहीं हैं, और जब मेहनत से नहीं डरते हैं तो सफलता इसका जरूर मिलेगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है विशेषण किसकी विशेषता बतलाता है। विशेषण किसकी विशेषता बतलाता है ये कह रहा है। अब यहाँ पर देखा जाए तो आप कहेंगे संज्ञा और सर्वनाम दोनों की विशेषता बताता है, तभी तो ये परिभाषा बनी थी विशेषण की। ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है मुझे छोटी बच्ची के लिए कुछ नए कपड़े खरीदने हैं, वाक्य में कितने विशेषण शब्द आपको दिए गए हैं। पच्चीस नंबर आपको जवाब देना है। मुझे छोटी, है ना, क्या है, मुझे छोटी शब्द आपको मिल गया, है ना, और कौन सा मिल रहा है यहाँ पर, बच्ची के लिए कुछ, है ना, यहाँ पर देखो कुछ शब्द आपका मिल गया। नए कपड़े खरीदने हैं, है ना, नए कपड़े खरीदने हैं, यहाँ पर देखिए और कुछ हो सकता है, हाँ नए शब्द भी आपका हो सकता है क्योंकि नया पुराना ये भी आपका होता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो आपसे विशेषण हो गए तीन, क्या हो गए तीन आपके हो गए। ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि इनमें से कौन सा शब्द विशेषण का उदाहरण नहीं है। इनमें से कौन सा शब्द विशेषण का उदाहरण नहीं है, छब्बीस नंबर आपसे कह रहा है।
तो देखिए 26 की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए अधिकारी दिया गया है, अग्नि का अग्नेय होता है, आंतरिक है, है ना, लेकिन अंतर जो दिया गया है ऑप्शन सी नंबर 26 का ऑप्शन सी अंतर शब्द विशेषण का उदाहरण नहीं है, अंतर शब्द विशेष से है और इसका जो विशेषण होता है आंतरिक होता है, है ना, क्या होता है, आंतरिक होता है। बाकी यहाँ पर जो आपसे दिए गए हैं अधिकारी और आग्नेय, ये क्या है आपके विशेषण, तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर सी नंबर। निम्न में से विदेशी शब्द आपका कौन सा है? विदेशी शब्द आपको बताना है पच्चीस नंबर में। अब आप कहेंगे सर विदेशी शब्द में देखा जाए सत्ताईस नंबर में विदेशी भाषा से आया हुआ शब्द में देखा जाए तो आपका कौन सा हो सकता है? देखो जो अमीर दिया गया है अमीर, है ना, ऑप्शन बनेगा बी नंबर अमीर है, ये आपका आंसर क्या है, विदेशी भाषा से आया है। यहाँ पर दिया गया है कि विदेशी शब्दों को पहचानना है। यहाँ पर अट्ठाईस नंबर में आप कहेंगे सर ये जो आपका अलमारी है ये पुर्तगाली भाषा से आया है, ऑप्शन बनेगा क्या, यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। अंगोछा किसका तद्भव शब्द आपका है? अंगोछा किसका तद्भव आपका है? अंगोछा। तो अंग पोछा, अंग प्रोछा, यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर बनेगा वो आपका कौन सा बनेगा, यहाँ पर तद्भव अंग प्रोछा जो आपका दिया गया है, यहाँ पर अंगोछा किसका तद्भव है, तो आपका इसका तद्भव है आपका अंगोछा, है ना, और तत्सम हो गया अंग प्रोछा। अगला दिया गया एक तद्भव शब्द आपका दिया गया है तीस नंबर में, तद्भव क्या हो जाएगा? देखिए आपका अटल है, आतुर है, अतिथि है और आपका अजिर दिया है। ऑप्शन आपका बनेगा ये नंबर अटल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अटल, जिसका ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर राइट हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया निम्नलिखित में से तद्भव शब्द आपका कौन सा है? इकतीस नंबर में पूछा गया है तद्भव शब्द आपका है कौन सा इकतीस में। यहाँ पर तद्भव शब्द की अगर बात कर लेते हैं, यहाँ पर देखा जाए तो आपका दिया गया है अचरज, और अचरज का होता है आश्चर्य, है ना, तो इसका मतलब आपका पहला ही ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अंधकार, अंगरक्षक और आशा ये क्या है आपके तत्सम है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द आपका है? निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द आपका है? बत्तीस नंबर आपसे पूछा गया है। अब यहाँ पर देखो तद्भव शब्द की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देखो दिया गया है इष्टिका दिया है, कुपुत्र है, उलुक दिया है। यहाँ पर जो आपका तद्भव शब्द आपका है वो है अमी है। लगने में तो आपको तत्सम है लेकिन है क्या, ये आपका अमी है दोस्तों, याद रखिएगा। और यहाँ पर देखा जाए तो भैया अमी ये अमृत का मतलब इसका जो तत्सम होता है वो अमृत होता है, इस कारण से ये क्या है तद्भव है। अमृत होता तो आपका हो जाता, ठीक है।
Is connected.
आगे बढ़िएगा, आकार्य शब्द का तद्भव क्या होता है? जवाब देना है कि आकार्य शब्द का तद्भव रूप इनमें से क्या है तैंतीस नंबर में। तैंतीस की अगर बात करते हैं आकार्य का होता है आकाज, क्या होता है आकाज होता है, इसका जो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन दिया गया है आपसे कह रहा है अंध का तद्भव क्या होता है। चलिए जवाब देना है अंध का जो तद्भव होता है इनमें से क्या हो जाएगा। आप कहेंगे सर अंध का जो तद्भव होता है इनमें से क्या बन जाएगा, जल्दी से बताइएगा।
अंधा होता है, बिल्कुल सही है, अंधा जो ऑप्शन बनेगा कौन सा, यहाँ पर ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर, अंधा आपका जो आंसर आ रहा है ये राइट हो जाएगा, है ना। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का तद्भव रूप आपका है। यहाँ पर देखो अट्टालिका दिया गया है, अट्टालिका। अब आपको ये बताना है, ये बताना है कि जो भैया अट्टालिका है, है ना, ये कहाँ से आया होगा, कौन से ऑप्शन से आया है। तो आप कहेंगे सर ये आया है अटारी से, अटारी तद्भव है और अट्टालिका क्या है, अट्टालिका आपका तत्सम हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका तद्भव है, तद्भव की पहचान करना है छत्तीस नंबर में। चलिए यहाँ पर दिया है दांत दिया है, है ना, अच्छा तद्भव नहीं है। देखो जहाँ भी चांद की बिंदी लग जाए, चांद की बिंदी लग जाए वो हमेशा तद्भव होता है, तो ये भी तद्भव है और आंख भी तद्भव है। अब यहाँ पर अधर दिया है और कान दिया गया है। अब छत्तीस का ऑप्शन बी हो जाएगा अधर। अधर जो आपका है ये तद्भव नहीं है, ये आपका तत्सम है दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। और यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है नीचे दिए गए उचित वाक्यांश के लिए शब्द बताना है। अभूतपूर्व क्या होता है? अभूतपूर्व, अभूतपूर्व मतलब होता है, क्या बोलेंगे भाई, अभूतपूर्व मतलब जो पहले घटित ना हुआ हो, है ना। यहाँ पर ऑप्शन बनेगा सी नंबर कि जो पहले घटित ना हुआ हो, जो पहले घटित ना हुआ हो उसे बोलते हैं अभूतपूर्व कहते हैं। यहाँ पर जो किसी पर अभियोग लगाए, जो किसी पर अभियोग लगाए उसे अभियोगी कहते हैं, ठीक है ना। और जो भेदा ना जा सके उसे अभेद कहते हैं। अगला है जिसमें शक्ति ना हो, वाक्यांश के लिए शब्द बताना है जिसमें शक्ति ना हो, तो जिसमें शक्ति ना हो भैया वो होता है अशक्त होता है, अशक्त। तो ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर। अगला दिया गया है कि निम्नलिखित में से जो भेदा ना जा सके उसके लिए क्या होगा, जो भेदा ना जा सके, जो भेदा ना जा सके उसे बोलते हैं अभेद। क्या बोलते हैं? अभेद। ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर है। और अगला दिया गया है कि अंक के अंक में स्थान पाया हुआ, अंक में स्थान पाया हुआ वाक्यांश के लिए शब्द क्या है चालीस नंबर में। तो यह यहाँ पर अंक में स्थान पाया हुआ होता है अंकस्थ। क्या होता है? अंकस्थ होता है। नए क्वेश्चन इसको जरूर नोट करिएगा, ठीक है ना। और जिसके पास कुछ ना हो उसे अकिंचन कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन बताइएगा, कह रहा है निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए हैं, उस सही विकल्प का चयन करें जो वाक्यांश के लिए एक शब्द आपका है। आग से झुलसा हुआ, आग से झुलसा हुआ उसके लिए क्या बोलते हैं? तो आप कहेंगे आग से झुलसा हुआ वाक्यांश के लिए होता है क्या? यहाँ पर बी हो जाएगा अनल दग्ध। क्या होता है? यहाँ पर आंसर जो बनेगा वो बी हो जाएगा, अनल दग्ध हो जाएगा बी नंबर। अगला दिया गया है अप्रमेय किस वाक्यांश के लिए उपयुक्त है? अप्रमेय किस वाक्यांश के लिए उपयुक्त है बयालीस नंबर में। तो अप्रमेय मतलब होता है जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसे बोलते हैं अप्रमेय कहा जाता है, याद रखिएगा। अपरिमेय क्या होता है?
जो तौला या नापा ना जा सके उसे अपरिमेय कहते हैं, ठीक है ना। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है, कई बार पूछा गया है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि दोपहर के बाद का जो समय होता है उसे क्या कहते हैं? दोपहर के बाद का जो समय होता है उसे क्या कहते हैं? तो इसे बोलते हैं क्या? अपराह्न बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यहाँ पर बोलते हैं सी नंबर अपराह्न आपका हो जाएगा, अपराह्न हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जिस पर आक्रमण ना किया गया हो, जिस पर आक्रमण ना किया गया हो, चवालीस नंबर में देखिए, जिस पर आक्रमण ना किया गया हो उसे भयानक थोड़ा कहेंगे, उसे बोलेंगे अनाक्रांत, है ना। क्या बनेगा यहाँ पर? ऑप्शन सी वाला हो जाएगा अनाक्रांत, इसका आंसर है राइट हो जाएगा, अनाक्रांत हो जाएगा। अगला बताइएगा कि जिसका जन्म पहले हुआ हो और जिसका जन्म पहले हुआ उसे क्या कहते हैं? अग्रज कहेंगे, अनुज कहेंगे? तो आप कहेंगे जिसका जन्म पहले हुआ होता है उसे अग्रज कहते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला है किसी वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा, किसी वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा क्या होती है और किसी वस्तु को प्राप्त करना, इसके लिए शब्द हम लोग क्या बोलेंगे? तीव्र इच्छा करेंगे, क्या बोलेंगे? यहाँ पर बोलेंगे अभीप्सा। अभीप्सा जो कि ऑप्शन है आपका बी नंबर है, राइट हो जाएगा, अभीप्सा हो जाएगा। अगला बताइएगा, क्वेश्चन दिया गया है लिंग की दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है? चलिए शुद्ध वाक्य की पहचान करिए सैंतालीस नंबर में। यहाँ पर देखो मेरा पुस्तक अच्छा है, सही है क्या? आप कहेंगे नहीं सही है। आपकी नाक कट गई, बिल्कुल सही है कि अगर आप हिंदी में अच्छे नंबर नहीं लाएंगे तो आपकी नाक कट जाएगी और साथ में हमारी भी कट जाएगी, क्योंकि आपको इतनी अच्छे से हिंदी हमने पढ़ाया है और डेली क्लासें होती भी हैं, है ना। यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि वह महिला बहुत विद्वान है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? वह महिला बहुत विद्वान है, अब महिला दिया है और विद्वान दिया गया है तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो लिंग संबंधी अशुद्धि है। यहाँ पर वह महिला बहुत विदुषी है, ये आपका होना चाहिए, <coughs> सॉरी। तो आप समझ जाएगा आपका ये नंबर है, यहाँ पर लिंग संबंधी अशुद्धि है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है लिंग की दृष्टि से एक वाक्य अशुद्ध दिया गया है, तो चलिए देख लेते हैं। यह राम का भवन है, यह राम की इमारत है, यह राम की बैठक है, यह राम का गौशाला है। देखिए उनचास नंबर में, तो भैया यह राम का गौशाला या शुद्ध है, क्या शुद्ध है बताइएगा? यह राम की गौशाला है, यह राम की गौशाला है, ऐसे होना चाहिए था, इसलिए गड़बड़ी है आपके डी नंबर पे। आगे बढ़िएगा कि लिंग की दृष्टि से एक वाक्य शुद्ध दिया गया है, शुद्ध वाक्य की पहचान करना है। आपसे कह रहा है दही बहुत खट्टी है, है ना, दही बहुत खट्टी है ना, दही बहुत खट्टा है, उसका छाजन चपक टपकता है, मेरा घर बड़ा है पर बैठक छोटा है, सिपाही की पगड़ी लाल है। देखिए उसकी छाजन टपकती है, ठीक है, उसकी शब्द होगा।
और यहाँ पर दिया मेरा घर बड़ा है पर बैठक छोटी है, पर बैठक छोटी है, ये होना चाहिए था। इसका मतलब ऑप्शन डी हो जाएगा सिपाही की पगड़ी। क्या बन जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा सिपाही की जो पगड़ी है वो लाल है, तो ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है। अगला दिया है आदि का विलोम शब्द क्या होता है? आदि का होता है अंत होता है, याद रखिए आदि का होता है अंत, ऑप्शन बनेगा बी नंबर है। अगला है सर्वज्ञ का विलोम क्या होता है? सर्वज्ञ का विलोम होता है भैया अल्पज्ञ होता है, ऑप्शन बनेगा डी नंबर अल्पज्ञ हो जाएगा। व्याप्त का विलोम क्या होता है? आप कहेंगे सर व्याप्त, और व्याप्त का क्या हो सकता है? चलिए व्याप्त क्या हो सकता है, क्या यहाँ पर हो सकता है अव्याप्त, जो कि ऑप्शन है सी नंबर अव्याप्त इसका हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। और यहाँ पर दिया गया है विज्ञ का विलोम क्या होता है? विज्ञ का विलोम अज्ञ होता है, विज्ञ का अज्ञ होता है, और अज्ञ कहाँ पर है? ऑप्शन डी दिया गया है। अगला दिया गया है शिष्ट का विलोम क्या होता है पचपन नंबर में, तो शिष्ट का हो जाएगा अशिष्ट या अवशिष्ट, अशिष्ट हो जाएगा, यहाँ पर बी नंबर है इसका राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा, क्योंकि अवशिष्ट का विलोम होता है शेष, अशेष होता है। क्या होता है? अवशिष्ट का अशेष होता है। विशिष्ट का विलोम क्या होता है? सामान्य या साधारण कह सकते हैं। निकृष्ट का उत्कृष्ट होता है। ठीक है, अगला बताइएगा विवेकी का विलोम क्या हो जाएगा? विवेकी, तो विवेकी की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन हो सकता है क्या? अविवेकी हो जाएगा, अ लगाइए और आंसर पा जाइए, ऑप्शन डी नंबर इसका राइट हो जाएगा। ठीक है ना, मूढ़ का नहीं होगा, मूढ़ का होता है ज्ञानी। ठीक है, विनम्र का होता है अविनम्र और विपन्न का होता है संपन्न। अगला इनमें से अन, अनभिज्ञ शब्द का विलोम क्या है? बताइएगा कि अनभिज्ञ शब्द का विलोम क्या है? अनभिज्ञ, अनभिज्ञ का होता है अभिज्ञ होता है, अनभिज्ञ का विलोम होता है अभिज्ञ। अब इनको याद रखिएगा, अनभिज्ञ का है आपका अभिज्ञ है, अज्ञ का क्या होता है तो विज्ञ होता है। क्या अज्ञ का क्या होता है तो अज्ञ का विज्ञ होता है, अज्ञ का विज्ञ हो जाता है। ठीक है ना, और क्या होता है? अर्थ का अनर्थ होता है, असीम का ससीम होता है। अगला है ऐश्वर्य का विलोम क्या है? ऐश्वर्य का विलोम, तो ऐश्वर्य का विलोम होता है क्या? यहाँ पर अनैश्वर्य होता है, अनैश्वर्य ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर है। अगला है बहुमत का विलोम क्या है? आप कहेंगे सर बहुमत का होता है क्या? बहुमत मतलब हो जाएगा अल्पमत। क्या मिलेगा? अल्पमत। बोलते ना बाहरी बहुमत से जीते तो अल्पमत फिर फिर गठबंधन होता है, है ना। अगला है स्वच्छता का विलोम क्या है? तो आप कहेंगे सर स्वच्छता की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा अस्वच्छता, है ना। आ लगाइए और इसका सही आंसर हो जाएगा अस्वच्छता हो जाएगा। तो ऑप्शन बनेगा क्या? यहाँ पर डी नंबर है, राइट हो जाएगा, अस्वच्छता हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है ना। साध्य का होता है असाध्य होता है, ठीक है ना।
और यहाँ पर इस प्रकार से देखिए आपके जो साठ प्रश्न हुए वो आपकी कंप्लीट होते हैं। कुछ नए क्वेश्चन भी आपको मिले थे और आपका जो स्कोर जा रहा है वो कितना स्कोर जा रहा है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है ना। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो लाइक करिए और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। और डेली क्लास देखो दी जा रही हैं आपके एग्जाम की, तो आपकी जीके क्लास जो सुबह ग्यारह बजे से होती है उसको भी आप लोग सोल्व करते रहिएगा, ठीक है। धन्यवाद सभी को, जय हिंद, वंदे मातरम।